Hi everyone, welcome to civils maestro. आज ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त से twenty six of August two thousand twenty two तक का करंट अफेयर एनालिसिस करेंगे। So without wasting any time पहली न्यूज़ एनालिसिस करते हैं, पहली न्यूज़ को डिस्कस करते हैं। सो, एक नई species of bent toed gecko, bent toed gecko की एक नई स्पीसीज फाइंड हुई है। गीको क्या होती है एक्चुअली? गीको जो होता है एक बहुत स्मॉल साइज की कार्निवोरस लिजर्ड्स को गीको बोला जाता है। तो एक नई स्पीसीज इसकी देखने को मिली है और ये नई स्पीसीज अगस्त्यमलाई हिल्स में फाइंड हुई है। अगस्त्यमलाई हिल्स जो हैं ये वेस्टर्न घाट में फॉल करते हैं। सो, एक इंडिया के बहुत फेमस मलाकोलॉजिस्ट थे एन ए अरविंद, तो उनके नाम के ऊपर इस स्पीसीज का नाम रखा गया है अरविंद ग्राउंड गीको। मलाकोलॉजिस्ट का मतलब होता है कि एक साइंटिस्ट जो मॉलस्क की स्टडी करता है। मॉलस्क में क्या क्या आता है, जैसे कि स्नेल्स होती हैं, ठीक है, और ऑक्टोपड्स होते हैं, ऑक्टोपॉड्स होते हैं, उसमें क्लैम्स आते हैं, तो इनकी स्टडी करने वालों को मलाकोलॉजिस्ट बोलते हैं। ये जो नई स्पीसीज फाइंड हुई है, अब इसको जब भी कोई भी नई स्पीसीज कहीं पे फाइंड होती है ना, तो उसको डिस्टिंक्टिव करने का कि क्या वो पुरानी कोई स्पीसीज तो नहीं है, उसको डिस्टिंग्विश करने के लिए दो चीज़ें देखी जाती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल उसके मॉर्फोलॉजी को स्टडी किया जाता है, देन उसका मॉलिक्यूलर एनालिसिस किया जाता है, मॉलिक्यूलर डीएनए का एनालिसिस। सबसे पहले देखते हैं कि मॉर्फोलॉजी, अगर उस स्पीसीज की मॉर्फोलॉजी बाकी पुरानी एग्जिस्टिंग स्पीसीज से डिफरेंट है, एक्चुअल में क्या होता है कि एक डेटाबेस होता है, उस डेटाबेस में जितनी पुरानी, सपोज करो ये लीजर्ड है तो लीजर्ड की सारी पुरानी जो स्पीसीज हैं उनका मॉर्फोलॉजिकल करेक्टरिस्टिक फीचर्स लिखे हुए होते हैं। अगर इस स्पीसीज के मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स, आउटर अपीयरेंस जो है बाकी किसी लीजर्ड से मैच करती है, देन वो पुरानी ही होती। लेकिन क्योंकि इसमें न्यू डिस्टिंक्ट मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स आए हैं, देन सेकेंड लेवल पे उसकी क्या की जाती है, मॉलिक्यूलर डीएनए का एनालिसिस किया जाता है। और फिर जब उसका डीएनए थोड़ा सा डिफरेंट आ जाता है किसी भी पुरानी एग्जिस्टिंग स्पीसीज से, या फिर एक कम्प्लीटली नई तरीके का डीएनए फाइंड किया जाता है नई स्पीसीज में, तो वो फिर पुख्ता सबूत होता है कि ये जो स्पीसीज है ये पहले डिस्कवर नहीं हुई है और ये नई स्पीसीज है, फिर इसकी एंट्री कर दी जाती है उसी डेटाबेस में। सो मॉर्फोलॉजिकल और मॉलिक्यूलर डीएनए एनालिसिस के हिसाब से इसकी डिस्टिंक्टिवनेस जो है उसको उसको पुख्ता किया गया है और उसको बताया गया है कि एक नई स्पीसीज ही है जो फाइंड हुई है। और ये जो स्पीसीज है इसका क्या डिस्टिंक्टिव फीचर क्या है, मॉर्फोलॉजी में देखो इसमें आपको ब्राउन शेड के ही बहुत सारे वेरिएशंस मिल जाएंगे। सो इसका कलर पैटर्न जो है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। सो इसको बाकी जो सारी इंडिया में क्राइटोडेक्टाइलस कोलेजोनेसिस की जो स्पीसीज हैं उससे, जो कि ये गीको की स्पीसीज हैं, इन सब स्पीसीज से इसका कलर पैटर्न जो है काफ़ी डिफरेंट है, काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। और अगर इसकी थोड़ी सी रिजेम्बलेंस की बात करें तो ये श्रीलंका में एक एंडेमिक क्राइटोडेक्टाइलस याखुना नाम की एक स्पीसीज है, उससे थोड़ी सी इसकी कलरेशन मैच करती है, लेकिन इसका डीएनए एनालिसिस करके पता चला है कि ये एंटायरली न्यू स्पीसीज है। सो अरविंद ग्राउंड गीको जो है वो अभी तक सिर्फ दो लोकेशंस में कन्याकुमारी में इंडिया में देखने को मिली है, मुप्पंडाल और टुकाले डिस्ट्रिक्ट। ये मुप्पंडाल और टुकाले जो है ये कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट का हिस्सा है। कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट जो है वो तमिलनाडु का पार्ट है और ये अगस्त्यमलाई बायोस्फीयर रिजर्व में आती है। नेक्स्ट अगस्त्यमलाई बायोस्फीयर रिजर्व को देख लेते हैं। उससे पहले ये देख लेते हैं थोड़ा सा कि ये जो है ये एरिया, इसको वेस्टर्न घाट बोलते हैं, इधर वाले एरिया को ईस्टर्न घाट बोलते हैं। और जहाँ पे ये एंड वाला एरिया जो है यहाँ पे अगस्त्यमलाई बायोस्फीयर रिजर्व है वेस्टर्न घाट के बिल्कुल एंड में। तो अगस्त्यमलाई बायोस्फीयर रिजर्व जो है ये southern most end of Western Ghat पे लोकेटेड है और ये 2001 में एस्टेब्लिश किया गया था और ये दो स्टेट्स के एरिया को कवर करता है, केरला और तमिलनाडु। और इसमें जो है ट्रॉपिकल फॉरेस्ट इकोसिस्टम प्रेजेंट है। नेक्स्ट तमिलनाडु की अगर बात करें तो तमिलनाडु की दो डिस्ट्रिक्ट इसमें इन्वॉल्व हैं, एक तिरुनेलवेली एंड then दूसरी कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट इसमें आती है। और अगर केरला की बात करें तो इसकी भी दो डिस्ट्रिक्ट जो है इसमें फॉल करती हैं, Thiruvananthapuram and Kollam district southern India में। इसके अलावा 2016 में मार्च 2016 में world network of biosphere reserves, UNESCO का एक प्रोग्राम है world network of biosphere reserves, तो उसमें इसको रिकॉग्नाइज किया गया था। इस रिजर्व में स्पेशल एक फीचर ये है कि यहाँ पे एक कानी नाम की ट्राइब, शेड्यूल ट्राइब कानी जो है इस एरिया में फाइंड की जाती है और ये तमिलनाडु और केरला दोनों एरियाज में मिलती है। रिजर्व में अगर बात करें इसमें तीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं और एक टाइगर रिजर्व भी फॉल करता है। और जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं ये है शिंडरनी, पिपारा और नैयर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज। और इसमें कलक्कड़ मुंडनथुरई टाइगर रिजर्व भी फॉल करता है। उसके अलावा प्रोटेक्शन जो है ओनली फ्लोरा एंड फोना को ही प्रोवाइड नहीं की गई है इसमें। इसके अलावा जो भी ह्यूमन कम्युनिटीज़ इस बायोस्फीयर रिजर्व को इनहैबिट करती हैं तो उनको भी प्रोटेक्शन दी जाती है बायोस्फीयर रिजर्व में। ये बायोस्फीयर रिजर्व जो है ये काफ़ी रेयर और एंडेमिक, रेयर मतलब जो काफ़ी कम मिलते हैं, मतलब ये काफ़ी वो उनकी प्रेजेंस रेयर होती है, और एंडेमिक जो उसी एरिया में बायोलॉजिकली इवॉल्व हुए हैं वहाँ पे ओरिजिनली फाइंड किए जाते हैं, उनकी स्पीसीज भी देखने को मिलती है, जहाँ जैसे कि यहाँ पे टाइगर, एशियन एलिफेंट और नीलगिरी ताहड़ देखने को मिलता है। तो ये इसके बारे में है। और अगर मैप पे देखें तो ये तिरुनेलवेली तमिलनाडु का एरिया है, ये कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट है तमिलनाडु की, तिरुवनंतपुरम और कोल्लम ये केरला का एरिया है इसमें। अब बायोस्फीयर रिजर्व की अगर बात करें तो इसमें हर बायोस्फीयर रिजर्व में तीन एरियाज होते हैं। कोर जोन होती है सबसे बीच में, उसके आउटर साइड पे बफर जोन होती है और उसके सबसे बाहर वाली साइड जो होता है ट्रांजिशन एरिया होता है। कोर जोन में रेगुलेशन जो होती है सरकार की तरफ से, रेगुलेशन सबसे ज़्यादा होती है, सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेगुलेशन होती है। यहाँ पे कोई भी मैनमेड एक्टिविटीज़ होती हैं वो अलाउड नहीं होती हैं, मैनुअल एक्टिविटीज़ अलाउड नहीं होती हैं। जो बफर एरिया होता है उसमें थोड़ा सा लेवल की मैनुअल एक्टिविटीज़ जो होती हैं आउटर साइड आउटसाइड की इंटरफेरेंस थोड़े से लेवल तक अलाउड होती हैं।
और ट्रांजिशन एरिया जो होता है ये एक ट्रांजिशनल स्टेज, जैसे एक कम्युनिटी से दूसरी कम्युनिटी में या फिर एक एरिया से दूसरे एरिया में ट्रांजिशन करने वाली होती है ना, तो उस काइंड का ये एरिया है। ये कोर है, ये बफर है और ये ट्रांजिशन एरिया। और इसके बाहर वाली साइड नॉर्मल वो सिटी लाइफ या जो भी होता है वो वैसे ही, या विलेजेस या जो भी है वो सब ऐसे ही होता है। तो सबसे ज़्यादा रेगुलेशन कोर एरिया में है, देन बफर में है और देन ट्रांजिशन में है, और आउटसाइड तो नॉर्मल लिविंग है। तो ये इसका कोर एरिया है बीच में बिल्कुल, ये इसके बाहर इसका बफर एरिया है, देन उसके बाद ट्रांजिशन जोन है। सो, इसमें क्या क्या है, चार एरियाज हैं। कलक्कड़ मुंडनथुरई टाइगर रिजर्व है, उसके अलावा तीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज इसमें फॉल करती हैं, पेपारा, नैयर और शिंडरनी। ठीक है, ये था इसके बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम जो है ये जोनल काउंसिल के बारे में है। सो, अभी होम मिनिस्टर अमित शाह जी जो हैं उन्होंने twenty third meeting of central zonal council attend की है भोपाल में। और यूनियन होम मिनिस्टर ने बोला है कि नक्सलाइट की जो मूवमेंट है, मोबिलाइजेशन है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म जो है हमारी कंट्री में बहुत कम हो रहा है, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट जो है बहुत टाइम से क्रैकडाउन कर रही है नक्सलाइट्स के ऊपर और बहुत ज़्यादा रिहेबिलिटेशन प्रोजेक्ट्स भी लगा रही है ताकि जो भी लोग नक्सलिज्म को छोड़ के मेन स्ट्रीम में ऐड होना चाहते हैं वो भी आएँ। और बहुत ज़्यादा लोगों को मोटिवेट किया जा रहा है कि वो नक्सलिज्म को छोड़ के या नक्सलिज्म की तरफ ना जाके वो मेन स्ट्रीम में आए, उनकी डेवलपमेंट के लिए बहुत एफर्ट कर रही है गवर्नमेंट। तो उनका ही एक फ्रूट आया है कि बहुत गवर्नमेंट ने बोला है कि बहुत ज़्यादा कम पीपल जो हैं अब नक्सलाइट्स की तरफ रिक्रूट हो रहे हैं, कि नक्सलिज्म में या नक्सलाइट्स की फॉर्म में बहुत कम लोग रिक्रूट हो रहे हैं। लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म की जो एक्सट्रीमिस्ट की मोबिलाइजेशन थी वो कम हो गई है और ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो हैं वो नक्सल एरियाज़ में लगाए जा रहे हैं। अब जो नक्सल अफेक्टेड एरिया है, गवर्नमेंट ने बोला है सारी स्टेट्स को कि जहाँ जहाँ पे भी नक्सल अफेक्टेड एरियाज़ हैं, जो जो नक्सल अफेक्टेड स्टेट्स हैं, वो अपने एफर्ट्स को और ज़्यादा जो है स्ट्रेंथन कर दें, वो और ज़्यादा रिहेबिलिटेशन के प्रोसेस लगाएं ताकि जो नक्सलिज्म की प्रॉब्लम है इसको एंटायरली कंट्री में से इरेडिकेट किया जा सके। नेक्स्ट जो है होम मिनिस्टर अमित शाह वहाँ पे थे, तो उन्होंने एक national forensic science university Bhopal में, उसका कैंपस भोपाल में रखने के लिए, उसका वहाँ पे कैंपस बनाने के लिए कॉर्नर स्टोन जो है वो ले किया है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट चीज़ है जोनल काउंसिल के बारे में। सो जोनल काउंसिल जो है वो पीएम नेहरू का आइडिया था। सो, उन्होंने उन उनके टाइम पे स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 आया था। तो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन 1956 के अंडर पांच जोनल काउंसिल्स बनाई गई थी और ये जो जोनल काउंसिल हैं इस एक्ट के अंडर होने की वजह से ये स्टैट्यूटरी बॉडीज़ हैं। और अब इसकी ऑर्गेनाइजेशन क्या है? ऑर्गेनाइजेशन सबसे पहले इसका चेयरमैन होता है। चेयरमैन जो है वो यूनियन होम मिनिस्टर होते हैं, ठीक है। और उसके बाद चेयरमैन होता है, चेयरमैन के बाद वाइस चेयरमैन होते हैं। वाइस चेयरमैन कौन होता है कि उस जो भी एक जोनल काउंसिल है, जैसे कि हमारी नदरन जोनल काउंसिल है, उसके मेंबर हैं जे एंड के हैं, जम्मू कश्मीर है, ठीक है, उसके अलावा हिमाचल प्रदेश है, देन हरियाणा है, पंजाब है और राजस्थान है, ये इसके मेंबर हैं।
अब जोनल काउंसिल बनती कैसे हैं? जोनल काउंसिल को बनाने के टाइम पे बहुत उसका जो स्टेट्स को ऐड किया जाता है एक जोनल काउंसिल में, इकट्ठे क्लब किया जाता है, उन सब का देखा जाता है कि उनकी जोग्राफिकल लोकेशन क्या है, देन उनका वाटर या रिवर्स का पैटर्न क्या है, और ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स को कंसीडर करके देन डिसाइड किया जाता है कि कौन सी किया गया था कि कौन सी स्टेट जो है कौन सी जोनल काउंसिल में फॉल करेगी। सो यूनियन होम मिनिस्टर जो थे, यूनियन होम मिनिस्टर जो है इन जोनल काउंसिल के चेयरमैन एक्ट करते हैं सबसे पहले। अब जैसे ये सारी स्टेट्स हैं, अब इन सारी स्टेट के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो रोटेशनल बेसिस पे एक साल के लिए वाइस चेयरमैन एक्ट करेंगे। उसके बाद मेंबर्स जो हैं हर स्टेट का चीफ मिनिस्टर और दो और मिनिस्टर्स जिसको भी उस स्टेट के गवर्नर नॉमिनेट करेंगे वो इस जो काउंसिल है उसका मेंबर्स एक्ट करेंगे। उसके अलावा जो यूनियन टेरिटरीज ऐड होती हैं उस एरिया में, उस काउंसिल में, सो उनके जो यूनियन टेरिटरीज में से भी दो दो मेंबर्स जो हैं उस जोन में ऐड होंगे, उस जोनल काउंसिल में ऐड होंगे। उसके अलावा कुछ एडवाइजर्स होते हैं। एक पर्सन पहले इसको प्लानिंग कमीशन नॉमिनेट करती थी, अब प्लानिंग कमीशन की जगह पे नीति आयोग आ गया है, तो एक पर्सन को नीति आयोग नॉमिनेट करेगा जोनल काउंसिल में जाने के लिए। उसके अलावा chief secretaries and development commissioner जो हैं जिसको कि स्टेट नॉमिनेट करेंगी वो भी एज एडवाइजर्स इस जोनल काउंसिल में प्रेजेंट होंगे। ये था इसके बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम जो है वो हाइड्रोजन बस के बारे में है। So union minister of states Jitendra Singh जो है उन्होंने कंट्री की फर्स्ट हाइड्रोजन फ्यूल सेल पे काम करने वाली बस को अनवील किया है। और ये जो इको फ्रेंडली बस है ये C S I R council of scientific and industrial research और के PIB limited ने इसको बिल्ड किया है। अब सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि हम ये देख लें कि फ्यूल सेल होते क्या हैं। सो, दो तरीके के सेल्स होते हैं, आपको पता है कि वॉलिटिक सेल होता है कॉमन जो पहले होता था, उसके बाद अब आए हैं फ्यूल सेल्स। ये अब इसमें वॉलिटिक सेल में और फ्यूल सेल में डिफरेंस क्या है बेसिक। वॉलिटिक सेल पहले क्या होता था कि ऐसे जैसे उसमें क्या होता था कि एक एनोड है, एक कैथोड है और उसके बीच में यहाँ पे एक बफर डाला जाता था। सो ये कॉपर की बना होता था, ये जिंक का बना हुआ होता था, ठीक है। यहाँ पे रिएक्शन होती थी और रिएक्शन से क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन जो है इस बफर सॉल्यूशन से, इस सॉल्यूशन से इधर जाते थे, फिर वो इल, इस इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट से करंट जनरेट होता था। लेकिन इसमें क्या था कि इसके बाय प्रोडक्ट्स जो होते थे जनरेट होते थे, जैसे कि मतलब कुछ कंपैरेटिवली केमिकल फॉर्मेट में बाय, इसके बाय प्रोडक्ट्स रिलीज होते थे। उसके अलावा इसकी लाइफ जो है बहुत कम थी। उसके कॉन्ट्रास्ट में जो हाइड्रोजन फ्यूल सेल है, फ्यूल सेल जो है इसमें क्या होता है कि हाइड्रोजन एज फ्यूल यूज होता है। अब इसका भी कुछ कुछ स्ट्रक्चर सेम है, इसमें भी एक एनोड होती है, एक कैथोड होती है। इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट जो है एनोड की तरफ से कैथोड वाली साइड होती है, ठीक है। और इसमें भी बीच में जो एक इलेक्ट्रोलाइट फिल किया हुआ होता है, लेकिन उसमें मूवमेंट जो इलेक्ट्रॉन की थी वो इसके थ्रू हो रही थी, सॉल्यूशन के थ्रू। लेकिन इसमें क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट जो है वो एक एक्सटर्नल सर्किट के थ्रू होती है।
कि एनोड और कैथोड को एक एक्सटर्नल सर्किट से अटैच किया होता है, ठीक है, और जो प्रोटॉन है वो इसमें से मूव करते हैं यहाँ बीच में से, ठीक है। और क्या होता है कि सबसे पहले अब हाइड्रोजन गैस डाली है, हाइड्रोजन डाला है, हाइड्रोजन में अब यहाँ पे एक रिडॉक्स रिएक्शन होता है, तो हाइड्रोजन क्या होता है कि हाइड्रोजन, हाइड्रोजन में से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, ठीक है, और एक इलेक्ट्रॉन रिएक्शन का फॉर्मेट क्या है कि हाइड्रोजन में से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं और प्रोटॉन अलग हो जाते हैं, इन द सेंस कि हाइड्रोजन पॉजिटिव अलग हो जाता है, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन जो है ये एक्सटर्नल सर्किट से मूव करके कैथोड वाली साइड जाते हैं और ये इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट से हमेशा करंट की जनरेशन कैसे होती है कि इलेक्ट्रॉन जब मूव करते हैं तो इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट से करंट जनरेट होता है, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट से करंट जनरेट हो गया, हमारा प्राइमरी पर्पस जो है सॉल्व हो गया, ठीक है, बिकॉज केमिकल एनर्जी जो हाइड्रोजन की फॉर्मेट में हमने डाली थी वो केमिकल एनर्जी जो है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। हर सेल का प्रिंसिपल यही होता है कि वो केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। अब उसके बाद हमारे पास बाई प्रोडक्ट में बचा है कि प्रोटॉन, इन द सेंस कि हाइड्रोजन प्लस, क्योंकि हाइड्रोजन में दो, एक इलेक्ट्रॉन होता है एक प्रोटॉन होता है, इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो एच पॉजिटिव बन जाएगा और इसमें इन द सेंस कि सिर्फ एक प्रोटॉन ही बाकी है, तो इसको प्रोटॉन्स भी बोलते हैं, ठीक है। अब ये बचा है, इसके साथ क्या है कि कैथोड वाली साइड से हम ऑक्सीजन डालते हैं, कैथोड वाली साइड से ऑक्सीजन डालेंगे, यहाँ पे एच पॉजिटिव है, इलेक्ट्रॉन है, तो ये इसका बाई प्रोडक्ट जो मैक्सिमम बनेगा वो वाटर बनेगा और हीट जनरेट होगी। तो ये इसका पूरा प्रिंसिपल है, ठीक है। तो ऐसे हाइड्रोजन फ्यूल सेल जो है वो काम करता है। अब फ्यूल सेल देख लेते हैं कि फ्यूल सेल जो है वो केमिकल एनर्जी को यूज़ करता है हाइड्रोजन की, ठीक है, या फिर कोई और भी फ्यूल सेल में कोई और भी फ्यूल यूज़ हो सकता है हाइड्रोजन के अलावा, लेकिन यहाँ पे हाइड्रोजन फ्यूल सेल में हाइड्रोजन यूज़ होता है। सो केमिकल एनर्जी जो है वो क्लीन और एफिशिएंट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करती है। और hydrogen, if hydrogen fuel cell है तो ओनली जो वेस्ट प्रोडक्ट बनता है वो सिर्फ इल-, अ, मतलब ओनली प्रोडक्ट जो बनते हैं उसमें इलेक्ट्रिसिटी बनता है, वाटर बनता है और हीट बनती है, कोई भी टॉक्सिक प्रोडक्ट जो है वो नहीं बनते हैं। और दूसरी बात, जो नॉर्मल डाल्टन सेल या वोल्टिक सेल होता है या गैल्वेनिक सेल जिसको बोलते हैं, उसमें क्या होता है कि उस जैसे हमारा रिमोट कंट्रोल की बैटरीज होती हैं उनकी एक फिक्स्ड लाइफ पीरियड होती है, अपनी फिक्स लाइफ को कंप्लीट करने के बाद वो डाई ऑफ हो जाते हैं। लेकिन हाइड्रोजन फ्यूल सेल की एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये कभी भी डिस्चार्ज नहीं होता है, ठीक है, ये रन डाउन कभी भी नहीं करता है, ये हमेशा चलता रहता है, बस इसको रिचार्ज करने की रिक्वायरमेंट होती है। Fuel cell work like batteries, ये बैटरीज की तरह काम करते हैं, ये रन डाउन नहीं करते हैं और इनको बस रिचार्ज करने की रिक्वायरमेंट होती है। अगर कांस्टेंट सप्लाई ऑफ फ्यूल होती रहती है तो ये कभी भी रन डाउन नहीं करेंगे। फ्यूल सेल जो है इसमें दो इलेक्ट्रोड्स होती हैं, एनोड और कैथोड, ये हमने डिस्कस कर लिया है, और इसके बीच में एक इलेक्ट्रोलाइट होता है, ठीक है। और हाइड्रोजन जैसे कि फ्यूल सेल में हाइड्रोजन एनोड वाली साइड पे डाल डाली जाती है हाइड्रोजन फ्यूल सेल में, और कैथोड वाली साइड से एयर डालते हैं, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी तो इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट से बन गया और वेस्ट प्रोडक्ट में सिर्फ वाटर और हीट बनती है, जो कि बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं है। इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट एक्सटर्नल सर्किट के थ्रू होता है और प्रोटॉन जो है वो इलेक्ट्रोलाइट से ही माइग्रेट करते हैं। यहाँ पे मैंने ये आपको दिखाया है, ये इलेक्ट्रोलाइट से यहीं से माइग्रेट करेंगे और प्रोटॉन जो है माइग्रेट करते हैं इलेक्ट्रोलाइट से एनोड की साइड से कैथोड वाली साइड, जहाँ पे ये ऑक्सीजन के साथ मिलते हैं और वाटर और हीट प्रोड्यूस होती है। ये है हाइड्रोजन फ्यूल सेल के बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में। सो, झारखंड जो है वो फर्स्ट स्टेट बन गई है जिसने ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को इम्प्लीमेंट किया है अपनी कंट्री में सीड डिस्ट्रीब्यूशन को ट्रैक करने के लिए। अब इस न्यूज़ को और झारखंड ने ये जो झारखंड की गवर्नमेंट है इसने इस ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक टेक कंपनी की हेल्प ली है, सेटलमेंट नाम की टेक कंपनी है। अब इन दोनों ने मिलकर एक सीड डिस्ट्रीब्यूशन को ब्लॉकचेन के थ्रू किया है, ठीक है। अब इसका मेन एम क्या है, ताकि सीड्स जो हैं वो ट्रांसपेरेंट मैनर में जो उसके कंज्यूमर्स हैं, इन अ सेंस कि जो फार्मर्स हैं उनके तक पहुंचे। इसको समझने के लिए, इसे को समझने के लिए हमें समझना होगा कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी होती क्या है। एक्चुअली जैसे एक क्या होता है कि एक जैसे ऑफलाइन सिस्टम में हमारा फिजिकल सिस्टम में एक रजिस्टर हम मेंटेन करते हैं कि डेटा की एंट्री के लिए एक रजिस्टर मेंटेन किया जाता है ना, तो सेम वैसे ही डिजिटली क्या होता है कि एक ब्लॉकचेन में क्या होता है कि ब्लॉकचेन भी क्या है, एक काइंड ऑफ डिसेंट्रलाइज्ड, ठीक है, एक kind of online digital register बोल सकते हैं, या फिर उसी को लेजर भी बोलते हैं कि एक ऑनलाइन या एक डिजिटल लेजर है जिसमें हम सारा का सारा अपना डेटा की एंट्री करते हैं और वो डेटा बहुत अच्छे से कॉम्प्रिहेंसिवली और क्रोनोलॉजिकली वो उस डिजिटल लेजर में जो है सेव होता रहता है, ठीक है। सो ब्लॉकचेन जो है जैसे रजिस्टर होता है तो वैसे ही ब्लॉकचेन में क्या होता है कि ये जो रजिस्टर होता है, जैसे इसमें एक बार एक एंट्री हो गई तो उसको मिटाया नहीं जा सकता, वो उसमें एंट्री हो गई तो उसमें हो चुकी है वो एंट्री। ये शेयर्ड लेजर है, ये डिसेंट्रलाइज है, हर कोई दुनिया में इसमें एंट्रीज कर सकता है पर्सन, ठीक है, और इसको चेंज, इम्यूटेबल है, इसको चेंज नहीं किया जा सकता है। और ये इससे किया क्या, कर क्या सकते हैं, इसमें अपनी हम ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड कर सकते हैं, इसको मनी मतलब कि किसको कितना पैसा दिया है, लेना है, वो सब इसमें डाला जा सकता है। एसेट्स को ट्रैक करने के लिए एसेट्स का एंट्री की जा सकती है कि मतलब कि this asset is purchased, this asset was sold, तो ऐसी सारी चीज़ें भी इसमें की जा सकती हैं। अब जो एसेट है वो टेंजिबल भी हो सकता है, वो इनटेंजिबल भी हो सकता है। टेंजिबल का मतलब होता है कि वो एसेट जो फिजिकली प्रेजेंट है, जिनको फिजिकली टच किया जा सकता है या जिनकी जो फिजिकली प्रेजेंट है और उनके पीछे कोई वैल्यू है, ठीक है। इनटेंजिबल वो एसेट्स होते हैं जिनको फिजिकली टच नहीं किया जा सकता है लेकिन उनके पीछे फिर भी कोई वैल्यू होती है। टेंजिबल में आता है आपका हाउस, कार, कैश या फिर लैंड। और इनटेंजिबल में आते हैं जैसे कि intellectual property, patents, copyrights, branding, ये सब आता है। सो ये जो एसेट इसमें डाले जा, जा सकते हैं वो टेंजिबल भी हो सकते हैं और इनटेंजिबल भी हो सकते हैं। वर्चुअली किसी भी चीज़, कोई भी ऐसी चीज़ दुनिया में जिसकी कोई वैल्यू होती है, चाहे वो फिजिकली प्रेजेंट है चाहे नहीं है, चाहे वो टेंजिबल है चाहे इनटेंजिबल है, ठीक है, तो उसको इसमें ट्रैक किया जा सकता है, उसको इस पर ट्रेड भी किया जा सकता है, ठीक है। जैसे कि सपोज करो कि रियल एस्टेट है, ये लैंड किसी ने परचेज की, फिर लैंड किसी ने सेल की, तो ये सारी डेटा एंट्रीज इसके ऊपर होती हैं, साथ में प्राइस भी होता है। कोई दूसरा पर्सन जो है यहीं से देख के इसको ट्रेड, मतलब अगर ये पर्सन इसको यहाँ पे ट्रेड भी करना चाहता है तो इसी के थ्रू वो उसको ट्रेड भी कर सकता है। फिर जो पैसा आएगा वो भी उसी की भी, उसकी भी एंट्री इसी पे हो जाएगी। और साथ के साथ अगर किसी और पर्सन को सपोज करो इसको परचेज करना है, पहले तो वन पार्टी ने टू पार्टी को सेल किया, अब कोई थर्ड पार्टी आई है जो इसको परचेज करना चाहती है, तो ये यहीं पे वो देख सकती है कि इसके रियल टाइम मॉनिटरिंग कर सकती है कि ये इसकी होल्डिंग किस किस के पास रही है, क्या इसका रेट कैसे बढ़ा है, ठीक है, क्या फ्रीक्वेंसी रही है इसकी सेल की, ये वो सब, तो चीज़ें यहीं पे ये ट्रैक कर सकते हैं। तो वर्चुअली कोई भी चीज़ जिसकी वैल्यू होती है, ठीक है, जिसके पीछे कोई वैल्यू होती है, उसको ट्रैक किया जा सकता है, ट्रेड किया जा सकता है ब्लॉकचेन को यूज़ करके। और इससे सबसे इसका बड़ा फ़ायदा होता है कि इसमें रिस्क रिड्यूस हो जाता है, कि मतलब फ्रॉड होने के या फिर कुछ ऐसी सिचुएशन होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। Because सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे रिस्क रिड्यूस इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी होती है, ठीक है। जो भी सिचुएशन है, जो भी चीज़ हो रही है, ऑनलाइन सबके सामने है, ना कोई चेंज कर सकता है उसको, ना कोई डिलीट या कुछ भी कर सकता है। So everything is visible to everyone, तो थिंग्स आर वेरी ट्रांसपेरेंट. दूसरा, कॉस्ट कटिंग होती है because कोई थर्ड पार्टी को बीच में इन्वॉल्व करने की रिक्वायरमेंट, रिक्वायरमेंट जो है ख़त्म हो जाती है। तो इसीलिए इन्होंने झारखंड ने ये मॉडल लाया है। अब इसको थोड़ा और कॉम्प्रिहेंसिवली देखते हैं कि ब्लॉकचेन जो है ये एक ऑनलाइन डेटाबेस है, ठीक है। इसको popularly is a kind of online database, इसको पॉपुलरली क्रिप्टो करेंसी की ट्रांजैक्शंस के लिए यूज़ किया जाता है। इसमें इंफॉर्मेशन स्टोर होती है, क्रोनोलॉजिकली स्टोर होती है इंफॉर्मेशन ब्लॉक्स की फॉर्म में। अब क्या है कि जैसे सबसे पहले कुछ इन्फॉर्मेशन ऐड किया, एक ब्लॉक बनता है, ठीक है, ब्लॉक में सारी की सारी इन्फॉर्मेशन ऐड कर दी। अब ब्लॉक जब भर जाएगा तो ब्लॉक को मतलब उसको यहाँ पे सेटल हो गया, ठीक है, अब उसमें नई इन्फॉर्मेशन सपोज करो ऐड करनी है, तो एक खाली ब्लॉक यहाँ पे ऐड कर दिया जाएगा। जब यहाँ पे हम नया ब्लॉक एक जनरेट कर दिया सपोज करो, ठीक है, तो ये नया ब्लॉक जो है इसमें इंफॉर्मेशन ऐड की जाएगी। अब, अब ये जब नहीं, ये वाला ब्लॉक भर जाएगा तो ये खुद से जाके इस चेन में ऐड हो जाएगा। अब फिर एक और नया ब्लॉक ऐड हो जाएगा। ऐसे करते करते क्रोनोलॉजिकली, मतलब सबसे पहले इन्फॉर्मेशन यहाँ पे थी, फिर यहाँ पे थी, फिर ये, तो ये ऐसे ब्लॉक्स की एक चेन बन जाती है कि ये ब्लॉक जब भर जाएगा फिर ये खुद को यहाँ पे अटैच कर देगा, तो एक ऐसा चेन बन जाता है जिसकी वजह से इसको बोलते हैं ब्लॉक की चेन, ब्लॉक चेन टेक्नोलॉजी। इंफॉर्मेशन को ब्लॉक में रिकॉर्ड किया जाता है, वंस ब्लॉक फुल हो जाता है तो उसको पुराने ब्लॉक्स के साथ अटैच कर दिया जाता है और वो डेटाबेस में ऐड हो जाते हैं हमेशा के लिए। एम्प्टी ब्लॉक जो होता है फिर उसको मतलब जैसे ये भर गया तो एक खाली ब्लॉक लेके उसको यहाँ पे फिर ऐड कर देते हैं चेन के एंड में, जिसमें नई इन्फॉर्मेशन स्टोर की जाती है। अब इसको यूज़ किया जा सकता है डिजिटल आईडीज़ में, बिटकॉइन में, रियल एस्टेट में। मैंने आपको बताया कि कैसे किसने कब खरीदी, किसने कब बेची, क्या उसका पहले रेट था, क्या उसका अब रेट है, ये सारी चीज़ें। और जिसने थर्ड पार्टी ने फिर इसको परचेज करना है तो वो उसकी पूरी हिस्ट्री को देख सकता है। तो रियल एस्टेट में, देन वोटिंग में, पेमेंट ट्रांसफ़र में, हेल्थ केयर में, लॉ इन्फोर्स लॉ इन्फोर्समेंट में, ठीक है, banking में, online music, internet of things, तो हर एक जगह पे आज इसकी एप्लीकेशन बहुत बढ़ चुकी है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है गरबा के बारे में। गरबा को अभी यूनेस्को की लिस्ट में ऐड करवाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नॉमिनेट किया है। अगर गरबा की एक्सेप्टेंस हो जाती है कि गरबा को अगर एक्सेप्ट कर लेते हैं इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज की लिस्ट में, तो गुजरात से गरबा फर्स्ट आइटम होगी जो यूनेस्को की लिस्ट में ऐड हो रही है। सो इंडिया ने गरबा को नॉमिनेट किया है कल्चरल हेरिटेज की लिस्ट में 2022 के लिए। Last year Durga Puja add की गई थी यूनेस्को की इंटेंजिबल कल्चरल लिस्ट की साइट में, ठीक है। और अगर ये ऐड हो जाती है तो गुजरात से फर्स्ट आइटम होगी। ये गरबा की आर्टिस्ट हैं, गरबा परफॉर्म हो रहा है, ठीक है। अब यूनेस्को की इंटेंजिबल हेरिटेज लिस्ट के बारे में देख लेते हैं कि इसका मेन काम क्या है कि जिस भी आइटम को इसके ऊपर लिस्ट कर दिया जाता है तो उसकी उसकी उस आइटम की तरफ ध्यान आकर्षित करना इसका मेन एम है कि उस आइटम को, उस इंटेंजिबल हेरिटेज को सेव करना, उसकी तरफ एफर्ट्स करवाना जो है, ताकि उसकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाए, इन द सेंस कि उसकी तरफ लोगों की, गवर्नमेंट्स की अटेंशन ड्रॉ करना इसका मेन एम है। उसके अलावा यूनेस्को ने फॉलोइंग द यूनेस्को's 2003 की कन्वेंशन, कि 2003 में यूनेस्को ने एक कन्वेंशन साइन की थी कि इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज की जो साइट्स हैं या फिर जो सॉरी साइट्स नहीं, इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज जो है उसको सेफ गार्ड करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब यूनेस्को जो है ये 1945 में फाइंड हुआ था, वर्ल्ड वॉर टू के बाद। इसकी 193 मेंबर कंट्रीज़ हैं। इसका जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस में है, ठीक है। ये यूनेस्को के बारे में इंफॉर्मेशन है। और अब ये जो लिस्ट, ये, ये 2003 की कन्वेंशन थी जिसके अंदर ये लिस्ट मेंटेन की जाती है। अब लिस्ट में पांच ब्रॉड डोमेन्स की आइटम्स जो है ऐड की जाती हैं। सबसे पहले जो टाइप की चीज़ें ऐड होती हैं इसमें वो कुछ ऑरल ट्रेडिशंस होती हैं, जैसे वैदिक मंत्रों की चैंटिंग होती है, ठीक है, या फिर बुद्धिस्ट मंत्रों की चैंटिंग होती है, तो वो ओरल ट्रेडिशन या एक्सप्रेशन जिसमें किसी लैंग्वेज को एज व्हीकल यूज़ करके उसको गाया या उसको एक्सप्रेस किया जाता है, तो वो इसमें ऐड की जा सकती है। परफॉर्मिंग आर्ट्स जैसे कि ये गरबा है, ठीक है, तो इसको ऐड किया जा सकता है। कोई भी डांस फॉर्म, कोई थिएट्रिकल फॉर्म, ठीक है। उसके अलावा सोशल प्रैक्टिसेस, रिचुअल या फेस्टिवल इवेंट्स जैसे दुर्गा पूजा है, तो इन सब चीज़ों को इसमें ऐड किया जा सकता है। उसके अलावा नॉलेज या प्रैक्टिसेस कंसर्निंग नेचर एंड यूनिवर्स, उनको ऐड किया जा सकता है। ट्रेडिशनल क्राफ्टमैनशिप की कोई पुराना क्राफ्ट जैसे कि कोई यूटेंसिल फॉर्मेशन, पॉटरी या कुछ ऐसी चीज़ों को भी इसमें ऐड किया जा सकता है। तो ये कुछ आइटम्स हैं, ये फुट इंडिया में फोर्टीन आइटम्स जो हैं वो cultural intangible cultural heritage sites हैं, मतलब लिस्ट में एडेड हैं। सबसे पहले संस्कृत थिएटर कुदियट्टम, कुदियट्टम केरला का संस्कृत थिएटर है, ये इसमें ऐड है। नेक्स्ट मुदियेट्टू, ये एक रिचुअल थिएटर है जिसमें डांस और ड्रामा दोनों कंबाइन किया जाता है, ये भी केरला का है, ये भी इसमें एडेड है। नेक्स्ट वैदिक मंत्रों की मंत्र, ट्रेडिशन ऑफ वैदिक मंत्र जो है ये भी इसमें एडेड है। रामलीला जो दशहरे के टाइम पे होती है वो भी इसमें एडेड है। रमन ये एक रिलीजियस फेस्टिवल है या फिर रिचुअल थिएटर है गढ़वाल उत्तराखंड से, इसको भी ऐड किया गया है। राजस्थान में कलबेलिया फोक सॉन्ग्स और कलबेलिया फोक डांस जो है वो भी ऐड किया हुआ है। छाहू डांस है एक वेस्ट बंगाल और उड़ीसा में किया जाता है, ये इसमें ऐड किया गया है। बुद्धिस्ट चैंटिंग लद्दाख की ऐड की हुई है। संकीर्तना ये एक ऐसा सिस्टम है, ये एक ऐसी आर्ट फॉर्म है मणिपुर से जिसमें सिंगिंग होती है, ड्रमिंग भी की जाती है और साथ में डांस भी वही आर्टिस्ट करते हैं। तो संकीर्तना जो है इसमें ऐड किया गया है। उसके अलावा क्राफ्टमैनशिप वाले में ट्रेडिशनल ब्रास और कॉपर के क्राफ्ट ऑफ पोट्री, ठीक है, जो amidst the laps of Jandiala Guru, Jandiala Guru Punjab में से ये एडेड है इसमें। योगा इसमें एडेड है, नौरोज इसमें एडेड है, कुंभ मेला इसमें एडेड है और दुर्गा पूजा, ठीक है, जो कि represent the collective worship of Hindu goddess Durga, तो ये भी इसमें एडेड है। इसके अलावा नेक्स्ट न्यूज़ आइटम जो है ये इसके बारे में था। अब नेक्स्ट न्यूज़ आइटम जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के बारे में है। पिछले कुछ टाइम से एक न्यूज़ बड़ी मतलब एक बहुत इशू चल रहा है कि क्या है कि पहले जो महाराष्ट्र है तो महाराष्ट्र में तीन पार्टी की सरकार थी, ठीक है, और उसके सीएम थे उद्धव ठाकरे। अब क्या हुआ, उस सरकार को गिराने के लिए महाराष्ट्र में जो मेन पार्ट जो पार्टी थी एक, उस तीन पार्टी के अलायंस में से उसमें एक पार्टी थी शिवसेना। तो शिवसेना के कुछ जो एमएलएज हैं उन्होंने रेबल कर दिया, डिफेक्ट कर दिया और बीजेपी के साथ मिलके एक नई सरकार बना ली। एकनाथ शिंदे ने इस कैंप को लीड किया था, ठीक है। तो अब महाराष्ट्र के सीएम जो है एकनाथ शिंदे जो हैं उन्होंने बीजेपी के साथ मिलकर नई सरकार बना ली है। अब ये जो एकनाथ शिंदे वाला फैक्शन है, एकनाथ शिंदे वाला कैंप है जो, ये अब इन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को बोला है कि एकनाथ शिंदे वाले कैंप को ट्रू शिवसेना बोला जाए, इनको ट्रू शिवसैनिक, इनको ट्रू शिवसेना पार्टी बोला जाए और जो शिवसेना पार्टी का सिंबल है बो एंड एरो वाला, तो इस एम्बलम को यूज़ करने की परमिशन इनको दी जाए, ना कि उद्धव ठाकरे वाले फैक्शन को। तो ये इन्होंने इलेक्शन कमीशन को बोला है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर थोड़े टाइम के लिए स्टे लगाया है और एक कॉन्स्टिट्यूशनल जज, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाया है, ठीक है, ताकि इसके ऊपर इस डिस्प्यूट को हैंडल किया जा सके और इसका एक जो है सही जजमेंट इसमें लेके आई जा सके। अब सुप्रीम कोर्ट में तीन तरीके के बेंचेस होते हैं।
अब बेसिकली अगर जजमेंट की बात करें, कभी भी जब जस्टिस डिलीवरी करनी होती है, बेसिकली तीन तरीके से जस्टिस डिलीवरी होती है। एक तो एक सिंगल जज जो है वो उस केस को हैंडल कर लेते हैं, ठीक है, एक सिंगल जज जो है वो अपनी जजमेंट दे देते हैं। उसके अलावा दूसरा केस होता है सुप्रीम कोर्ट में होता है यूजुअली ये कि दो या तीन जजेस मिलके, सिंगल जज फिर दो या तीन जजेस मिलके अपनी जजमेंट देते हैं, इसको बोलते हैं डिवीजन बेंच। सुप्रीम कोर्ट में मेजरली सारे डिसीजन जो होते हैं वो डिवीजन बेंच से आते हैं। तीसरा केस होता है कि जब बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन आ गई है तो उस टाइम पे एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाया जाता है। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में मिनिमल पा-, मिनिमम पाँच जजेस जो है वो होने चाहिए, तो कॉन्स्टिट्यूशनल जज बेंच की बात होती है। So generally most cases Supreme Court में जो है वो डिवीजन बेंच से हैंडल होते हैं, टू या थ्री जजेस जो हैं वो मिलके करते हैं। उसके अलावा एक एक्सेप्शन है इस रूल को कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, ठीक है, जिसमें मिनिमम एटलीस्ट फाइव जजेस होने चाहिए जो डिसीजन मेकिंग करेंगे। और अब किस केसेस में डिवीजन, अ, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस भी केस में जहाँ पे सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ होगा कि लॉ की बहुत डेप्थ में अंडरस्टैंडिंग करके ग्राउंड रियलिटीज़ को देख के सिचुएशन को अंडरस्टैंड करके डिसीजन देना पड़ेगा, और जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन की इंटरप्रिटेशन भी करनी पड़ेगी कि डायरेक्टली, डायरेक्टली देखने के बजाय उसको बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली अंडरस्टैंड करके जो है डिसीजन देना पड़ेगा, उस केसेस में एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की रिक्वायरमेंट होती है। और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है वो सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है वो बना सकते हैं, और ये पावर उसके आर्टिकल 143 के अंडर दी गई है कि constitutional bench has been provided under constitution of India under article 143, और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है सिर्फ उनको ऑथराइजेशन है कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना सकते हैं और उसको केसेस रेफर कर सकते हैं। ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के बारे में है। उसके बाद नेक्स्ट क्या है कि अब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है वो किस सर्कमस्टांसेस में बन सकता है। सबसे पहला तो सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ हो, जैसे हमने बात की है, और उसमें इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की इंटरप्रिटेशन, ब्रॉडर इंटरप्रिटेशन की रिक्वायरमेंट हो, जो एक या दो जजेस नहीं कर सकते हैं, इन अ सेंस कि ज़्यादा जस्टिसेस का, ज़्यादा जजेस का ओपिनियन रिक्वायर्ड होता है ताकि वाइडर इंटरप्रिटेशन हो सके, तो उसमें कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बनेगा। दूसरा, अगर कोई ऐसी सिचुएशन आती है कि प्रेसिडेंट आर्ट, आपको पता है कि प्रेसिडेंट को आर्टिकल 143 के अंडर एक राइट है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से ओपिनियन मांग सकते हैं, एडवाइजरी ओपिनियन होता है ये। तो आर्टिकल 143 के अंडर जब प्रेसिडेंट को लगता है कि ऐसी सिचुएशन अराइज हो गई है कि सुप्रीम कोर्ट का ओपिनियन चाहिए, तो उस केस में जो है एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाया जा सकता है। उसके अलावा जब दो या when two और मोर जजेस bench of Supreme Court have delivered conflicting judgement, कि जब डिवीजन बेंच ने कोई कन्फ्लिक्टिंग जजमेंट डिलीवर कर दी हो, ठीक है, तो उस केस में, उस केस में नेसेसिटी होती है कि मतलब उस डेफिनेट अंडरस्टैंडिंग के लिए, उस पॉइंट ऑफ व्यू को डीप में समझने के लिए या फिर कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन चाहिए होती है, ठीक है, क्योंकि तभी जजेस जो हैं वो कंट्रास्टिंग स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, because interpretation broader और ज़्यादा चाहिए। तो उस केस में क्या होता है कि उस केस को जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को रेफर किया जा सकता है कि इसमें ज़्यादा ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग चाहिए रेदर देन एक सिंगल उसकी। तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है इंडिया में पहले भी बने हैं और उन्होंने बहुत लैंडमार्क जजमेंट्स भी दी हैं, जैसे ए के Gopalan versus state of Madras वाला जो केस था उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना था। सबसे इंपॉर्टेंटली केशवानंदा भारती केस था जो वर्सेस स्टेट ऑफ केरला, तो इसमें भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है बना था। ये इसके बारे में था। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है ग्रीस के बारे में। ग्रीस ने अभी यूरोपियन यूनियन का एक सर्वेलेंस फ्रेमवर्क को एग्जिट किया है। एक्चुअल में बात क्या है कि 2010 के आसपास ग्रीस में एक इकोनॉमिक इमरजेंसी आ गई थी, वहाँ पे इकोनॉमिक बहुत ज़्यादा रिसेशन आ गया था, ग्रीस की इकॉनमी जो है बहुत ज़्यादा ड्विंडल कर गई थी। तो उस टाइम पे यूए, यूरोपियन यूनियन और साथ में इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड ने एक बेल आउट पैकेज दिया था 260 यूरो का, 260 बिलियन यूरो का या फिर 261 बिलियन डॉलर का बोल सकते हैं। तो इन्होंने इसको एक बेल आउट पैकेज दिया था। बेल आउट पैकेज क्या होता है कि अब जब भी किसी भी कंट्री की इकोनॉमिक सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि आईएमएफ है तो वो उसको एक बेल आउट पैकेज देते हैं। बेल आउट पैकेज का मतलब होता है कि उस कंट्री की इकोनॉमी को उस कंडीशन से निकालने के लिए एक पैकेज दिया जाता है, पैसा दिया जाता है, उसको बेल आउट पैकेज बोलते हैं। अब ये बेल आउट पैकेज अकेला नहीं दिया जाता, बेल आउट पैकेज के साथ उस कंट्री के ऊपर कुछ रेगुलेशंस भी रखी जाती हैं कि इस पैसे को वो कैसे यूटिलाइज किए करेंगे। तो ग्रीस की इकॉनमी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, उसको ये पैसा तो दिया था आईएमएफ ने और ईयू ने, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने बोला था कि ग्रीस को अपनी पेंशन्स कट करनी पड़ेंगी, स्पेंडिंग थोड़ा सोशल सेक्टर के ऊपर कम करना पड़ेगा, कंस्ट्रेंट रखना पड़ेगा, टैक्सेस इंक्रीज करने पड़ेंगे और बैंक्स के ऊपर कंट्रोल किया जाएगा, ठीक है। तो ये सारा इसमें दिया गया था और ये इसलिए किया गया था ताकि जो ग्रीस है वो अपनी इकॉनमी को स्ट्रेंथन करे और जो रीजंस की वजह से उसकी इकॉनमी इतना सफ़र किया है वो रीजंस जो हैं उनको वीड आउट किया जा सके, ठीक है। तो ऐसे और जो है कुछ ऐसे मैकेनिज्म ये अडॉप्ट करे कि जिससे potential source of economic difficulty वो है जो कम्प्लीटली रिमूव हो जाए और ग्रीस की इकोनॉमी सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ के रास्ते पे चलने लग जाए। तो इसके लिए ये पैकेज इसमें दिया गया था और ये रेगुलेशंस भी साथ में लगाई गई थी। अब, अब जो ग्रीस के प्राइम मिनिस्टर हैं कायराकॉस मित्सोकियास, ठीक है, मित्सोकिस, इन्होंने अनाउंस किया है कि ग्रीस इस सर्वेलेंस फ्रेमवर्क को अब एग्जिट कर देगा 12 साल के बाद और economic performance and policies of Greeks जो हैं वो पहले इसके अंडर मॉनिटर की जाती थी, अब से इसके अंडर मॉनिटर नहीं की जाएँगी। तो ये इसके बारे में था। अब ईयू के बारे में भी देख लेते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है। तो यूरोपियन यूनियन जो है ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें 27 यूरोपियन कंट्रीज ने मिलके आके एक एग्रीमेंट साइन किया है मैस्ट्रिच ट्रिटी के अंडर। उन्होंने बोला, मतलब उनकी क्या है कि इकोनॉमिक, सोशल और सिक्योरिटी पॉलिसीज जो है वो कॉमन होती हैं, ठीक है।
एक कॉमन सेंटर है इन सब का, सो इन सब कंट्रीज़ का। तो इसका हेडक्वार्टर जो है ईयू का ये ब्रुसेल्स में है, बेल्जियम कंट्री के ब्रुसेल्स शहर में है, ब्रुसेल्स सिटी में है। और ये मैस्ट्रिस्ट ट्रिटी के अंडर इन्होंने ये एग्रीमेंट साइन किया था कि 28 कंट्रीज इकट्ठी आके उन्होंने एक यूरोपियन यूनियन बनाया था। इस ट्रिटी को ट्रिटी ऑफ यूरोपियन यूनियन भी बोला जाता है। मैस्ट्रिस्ट जो है ये एक सिटी है नीदरलैंड्स में जहाँ पे ये एग्रीमेंट साइन हुआ था, इसलिए इसको ये नाम दिया गया है। अब इसमें से इस 28 में से 19 कंट्रीज जो हैं उनका तो करेंसी भी सेम है, एक ही करेंसी यूरोपियन यूनियन की वो यूज़ करते हैं जिसको यूरो बोला जाता है, ठीक है। इसके अलावा लेकिन 8 ऐसी कंट्रीज हैं जो यूरो को एज करेंसी नहीं यूज़ करती हैं। वो कौन सी हैं? Bulgaria, Croatia, check Republic, Denmark, Hungary, Poland, Romania, Sweden और यूके, ठीक है। अब यूके तो नहीं है तो ये यूरो को अपनी करेंसी यूज़ नहीं करते हैं। ईयू जो है it grew out of a desire to form single European Union. ये एक single political European identity entity बनाने के पर्पज से इसको बनाया गया था, ठीक है। और this was about European Union. And अब यूरोपियन यूनियन जो है इसने एक सिंगल इंटरनल मार्केट एस्टेब्लिश कर ली है जिसमें एक स्टैंडर्डाइज्ड सिस्टम ऑफ लॉ को फॉलो किया जाता है, कॉमन लॉ को सारी कंट्रीज फॉलो करती हैं और एक इनकी कॉमन सिंगल मार्केट भी है, ठीक है। ये यूरोपियन यूनियन के बारे में था। नेक्स्ट न्यूज आइटम है स्पेस सिचुएशन अवेयरनेस ऑब्जर्वेटरी के बारे में। सो इंडिया ने अपनी first commercial space situational awareness observatory जो है अभी बनाई है, अभी फाउंड की है। वो गढ़वाल रीजन उत्तराखंड में एस्टेब्लिश की जाएगी। दिगांतर, दिगांतर नाम का एक स्पेस सेक्टर का स्टार्टअप है जिसने ये इनिशिएटिव लिया है। अब, अब ये ऑब्जर्वेटरी का काम क्या होएगा कि ये बहुत छोटे साइज के ऑब्जेक्ट्स, जैसे कि less than smaller than 10 centimetre size के ऑब्जेक्ट्स जो हमारी अर्थ को रोटेट कर रहे हैं, हम-, हमारी अर्थ के चारों तरफ ऑर्बिट कर रहे हैं, ठीक है, उनको जो है उनको इसमें ट्रैक किया जाएगा। अब स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस ऑब्जर्वेटरी जो है इसको यूज़ किया जाएगा, ठीक है, it will be use to monitor space activity. तो स्पेस एक्टिविटी को मॉनिटर करने के लिए इसको यूज़ किया जाएगा। और इसके अलावा एक तो 10 सेंटीमीटर वाले कर ही रहे हैं, उसके अलावा स्पेस डेब्रिस, स्पेस डेब्रिस जो है मतलब स्पेस डेब्रिस अब पहली बात कि क्रिएट कैसे होता है कि अभी क्या होता है कि जितने भी सैटेलाइट स्पेस में भेजे जाते हैं उनकी कुछ शेल्फ लाइफ होती है, 5 टू 10 ईयर, कोई 10 ईयर, कोई 5 ईयर, कुछ ऐसा। तो जब उनकी लाइफ कंप्लीट हो जाती है उसके बाद वो सैटेलाइट जो होते हैं वो वेस्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो वो वही डेब्रिस की फॉर्मेट में वहीं पे स्पेस में ही लो अर्थ ऑर्बिट में ही एक्यूमुलेट होते रहते हैं। तो जिसकी वजह से क्या होता है, और बा-, यहाँ से जो नए सैटेलाइट ऊपर भेजे जाते हैं कई बार वो भी उन, उस डेब्रिस के साथ जो है उसके साथ कोलाइड कर जाते हैं या कुछ ऐसी सिचुएशन हो जाती है जिसकी वजह से उनमें भी कुछ मैल फंक्शनिंग हो सकती है, ठीक है। तो ये स्टे-, स्पेस डेब्रिस जो है ये एक बहुत एक डेलीटीरियस बात है, एक ये बहुत हार्मफुल चीज़ है। तो इस स्पेस डेब्रिस को भी ठीक है, ये लो अर्थ ऑब्जर्वे लो अर्थ ऑर्बिट में जो इतना स्पेस डेब्रिस कलेक्ट होता जा रहा है उसको भी ये, या फिर जियो सिंक्रोनस अर्थ ऑर्बिट में ये सारा जो स्पेस डेब्रिस कलेक्ट हो रहा है ये ऑब्जर्वेटरी उसको भी जो है मोनिटर करेगी। उसके अलावा it will also add India's capability to locate and track military satellites, कि जो भी इंडिया के रीजन के ऊपर स्पेस में मिलिट्री सैटेलाइट्स घूम रहे हैं उनको भी ये मॉनिटर कर पाएगी, उनको भी लोकेट कर पाएगी। तो ये है इस ऑब्जर्वेटरी के बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है पांडुरंग कानखोजे के बारे में। पांडुरंग कानखोजे जो है ये महाराष्ट्र बॉर्न, महाराष्ट्र के वर्धा में इनका बर्थ हुआ था लेट नाइनटीन सेंचुरी में, ठीक है, 1883 में इनकी बर्थ हुई थी, ठीक है। और ये एक फ्रीडम फाइटर हैं और ये जो है मैक्सिकन रिवोल्यूशन से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे। 1910 में मैक्सिको में वहाँ की डिक्टेटोरियल रजीम को ओवरथ्रो करने के लिए एक रिवोल्यूशन हुआ था, तो ये इससे बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुए थे पांडुरंग कानखोजे। और फिर इन्होंने वहाँ पे यूएस में जो ऑलरेडी पंजाब से गए हुए माइग्रेंट्स थे उन्होंने एक गदर पार्टी फाउंड की थी। तो गदर पार्टी जो फाउंड हुई थी उसके भी ये फाउंडिंग मेंबर थे। 1914 में गदर पार्टी फाउंड हुई थी और इसका मेन एम ये था कि रिवोल्यूशनरी एक्टिविटी करनी है, कि रिवोल्यूशनरी फाइट करके हमने ब्रिटिशर्स को इंडिया से निकाल देना है और वहाँ पे एक इंडिपेंडेंस जो है वो एस्टेब्लिश करनी है, इंडिया में इंडियंस का रूल लेके आना है। सो वहाँ पे ये इस पार्टी के फाउंडिंग मेंबर थे, ठीक है। और अब लोकसभा के आपको पता है कि पार्लियामेंट्री कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री कॉन्फ्रेंस चल रही है जिसमें हमारी इंडिया की डेलीगेशन को ओम बिरला लीड कर रहे हैं। सो ओम बिरला के अंडर जो ये पार्लियामेंट्री डेलीगेशन वहाँ पे गई हुई है, कनाडा के हैलीफैक्स नाम के शहर में पार्लियामेंट्री कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो वहाँ पे ओम बिरला जो है वहाँ से वो मैक्सिको में ट्रेवल करेंगे और मैक्सिको में जाके वहाँ पे महाराष्ट्र बोर्न इन फ्रीडम फाइटर का एक स्टैचू है उसको अनवील करेंगे पांडुरंग कानखोजे का, ठीक है। तो ये इसके बारे में था। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है यक्षगाना के बारे में। यक्षगाना जो है ये एक ट्रेडिशनल इंडियन थिएटर फॉर्म है कर्नाटका से। अब न्यूज़ आइटम ये थी कि यक्षगाना की जो परफॉर्मेंसेज हैं, यक्षगाना थिएटर की परफॉर्मेंसेज जो हैं बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो रही हैं। सो उसके, इसके चलते यक्षगाना को पढ़ना इंपॉर्टेंट हो जाता है पेपर के लिए। सो यक्षगाना जो है ये एक ट्रेडिशनल थिएट्रिकल फॉर्म है कर्नाटका से। यक्षगाना में डांस है, म्यूजिक है, डायलॉग डिलीवरी होती है, कॉस्ट्यूम्स यूज होते हैं बहुत हैवी, उसके साथ अलावा हैवी मेकअप्स होता है, बहुत सारी स्टेज टेक्निक्स होती हैं और ये एक बहुत यूनिक स्टाइल की आर्ट फॉर्म है। अब ये बिलीव किया जाता है कि यक्षगाना जो है वो क्लासिकल म्यूजिक से भी पहले से एग्जिस्टिंग है, प्री क्लासिकल म्यूजिक से भी मतलब के टाइम की ये थिएट्रिकल आर्ट फॉर्म है और इसकी इन्फ्लुएंस जो है वो कहीं ना कहीं भक्ति पीरियड से भी ये आती है। उसके अलावा it is a temple art form, ये टेम्पल में इवॉल्व हुई आर्ट फॉर्म है जिसमें माइथोलॉजिकल स्टोरीज को डिपिक्ट करते हैं ये जो आर्टिस्ट हैं अपनी मूवमेंट से, अपनी परफॉर्मेंस के थ्रू पुराण्स को डिपिक्ट करते हैं। अब इसमें क्या होता है कि बहुत मैसिव हेडगियर्स पहनते हैं जैसे ये इन्होंने पहने हुए हैं, ठीक है, और बहुत हैवी फेशियल मेकअप होता है, बहुत इनके वाइब्रेंट कॉस्ट्यूम होते हैं, आप देख सकते हैं। और यूजुअली जो ये डायलॉग डिलीवरी करते हैं जो ये बात करते हैं स्टोरी टेलिंग होता है, ये कन्नड़ लैंग्वेज में होता है। कन्नड़ लैंग्वेज जो है कर्नाटका की लैंग्वेज है। उसके अलावा कुछ कुछ जो ये थिएट्रिकल फॉर्म होता है, कुछ एरियाज में ये मलयालम फॉर्म में भी की जाती है। Malayalam as a source of language भी यूज़ किया जाता है। मलयालम जो है ये केरला की लैंग्वेज है, ठीक है। और एक स्पेशल साउथ कर्नाटका में बोला जाने वाला डायलेक्ट है तुल्लू। तो ये तुल्लू जो है इसमें भी ये बोलते हैं, मतलब तुल्लू लैंग्वेज में भी ये थिएटर फॉर्म में की डायलॉग डिलीवरी जो है होती है इन केसेस, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है coalition for disaster resilient infrastructure के बारे में। So coalition for disaster resilient infrastructure को समझने से पहले ये समझते हैं कि ये है क्या, मतलब इन द सेंस इस न्यूज़ को देखने से पहले समझते हैं कि ये सी डी आर आई है क्या, क्योंकि इंटरनेशनली डिजास्टर्स का फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, ठीक है। बहुत ज़्यादा साइक्लोन्स आ रहे हैं, अर्थक्वेक्स आ रहे हैं, वोल्केनिज्म हो रहा है और बहुत ज़्यादा डिजास्टर आ रहे हैं, जिसकी वजह से इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है, ठीक है। इंफ्रास्ट्रक्चर, कोई साइक्लोन आता है तो उससे रोड का, ब्रिजेस का, हाउसिंग का और बहुत सारा ऐसे सारे के सारे इंफ्रास्ट्रक्चर का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। इसीलिए एक, एक कोलेशन बनाया गया है डिजास्टर रेजिलियंस इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने के लिए कि चाहे डिजास्टर आती है या नहीं आती है तो उससे इंफ्रास्ट्रक्चर का कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, कि ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाए जो कि डिजास्टर से इम्पैक्ट बहुत कम हो, ठीक है। सो एक सी डी आर आई जो है ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने यूएन क्लाइमेट एक्शन समिट जो न्यूयॉर्क में हुई थी 2019 में, वहाँ पे डिक्लेयर किया था कि एक ऐसा कोलेशन डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बनाया जाना चाहिए। अब सी डी आर आई जो है यहाँ पे बहुत सारी नेशनल गवर्नमेंट्स इसमें पार्टिसिपेट करती हैं, मतलब इसमें बहुत नेशनलिस्ट गवर्नमेंट्स एडेड हैं, यूएन की एजेंसीज पार्टिसिपेट करती हैं, यूएन के प्रोग्राम्स, मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स इसमें पार्ट कर लेते हैं, फाइनेंसिंग मैकेनिज्म्स होते हैं इसमें अपने, और प्राइवेट सेक्टर जो है वो भी इसका पार्ट है, साथ में नॉलेज इंस्टीट्यूशन। बिकॉज हमें डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए बहुत रिसर्च चाहिए, उसके लिए नॉलेज इंस्टीट्यूशंस हैं, एक्सपर्टीज चाहिए, प्राइवेट सेक्टर है, फाइनेंसिंग चाहिए, इसलिए डेवलपमेंट बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस उसमें एडेड हैं। और इंटरनेशनली ये एक अग्रीमेंट है तो उसमें यूएन की एजेंसीज और इंटरनेशनली सारी की सारी गव-, बहुत सारी गवर्नमेंट्स भी ऐड हैं। सो ये एक इसके बारे में है। उसके अलावा इसका मेन एम है कि रेजिलियंस ऑफ, कि जो पुराना इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी रेजिलियंस इंक्रीज करनी है डिजास्टर के विद रिस्पेक्ट टू, और जो नया बनेगा उसको तो बनाना ही डिजास्टर रेजिलिएंट फॉर्मेट में है। अब ये अग्रीमेंट जो है, अब क्या है कि coalition of disaster resilient infrastructure C D R I जो है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी एक हेडक्वार्टर्स एग्रीमेंट साइन किया है। अब इस हेडक्वार्टर्स एग्रीमेंट के अंडर क्या होगा कि अब एक status of independent and international legal entity दिया गया है कि ये जो सी डी आर आई है ये एक independent and international legal entity अब हो गई है। Agreement will enable the institution to pursue and function internationally with all rights, immunities and privileges. कि इस एग्रीमेंट के साइन करने के बाद अब यूएन की एक ट्रीटी है, मतलब यूएन का एक एक्ट है basically, United Nation Privilege and Immunities Act 1947। तो इस एंटिटी के इंटरनेशनल होने के बाद अब इसके अंडर, मतलब इस एक्ट के अंदर जितने भी जो राइट्स हैं, इम्यूनिटीज़ हैं, प्रिविलेजेस हैं, अब सीडीआरआई को भी वो सारी प्रिविलेजेस मिलेंगी। तो ये था सीडीआरआई के बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है कि इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जो हैं वो अभी पैराग्वे की विजिट पे हैं। पैराग्वे जो है ये साउथ अमेरिकन एक कंट्री है। External affair minister S Jaishankar जो हैं इन्होंने अभी यहाँ पे विजिट किया है और यहाँ पे एक नई एम्बेसी जो है इंडियन एम्बेसी, उसकी कैपिटल सिटी असुनसियोन में एक नई एम्बेसी जो है इनॉग्रेट की है। एक्सटर्नल अफेयर, अ, जो हमारे मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, उन्होंने वहाँ पे एक महात्मा गांधी का ऐसा एक बस्ट जो है इसको भी अनवील किया है। उसके अलावा दोनों कंट्री के मिनिस्टर्स ने डिस्कशन किया है, दोनों कंट्रीज़ ने कोऑपरेशन की बात की है, अपने व्यूज़ एक्सचेंज किए हैं कि इस टाइम वर्ल्ड की स्टेट क्या है, इंटरनेशनल अफेयर्स में क्या हो रहा है, और उसके ऊपर अपने अपने व्यूज़ पेश किए हैं। उसके अलावा उन्होंने दोनों ने अपने व्यूज़ एक्सचेंज किए हैं कि रीजनल और ग्लोबल अफेयर्स में। उसके अलावा कि हमें एक ऐसा कॉन्टिन्यूसली एक दूसरे को बात किया है कि इंडिया और पैराग्वे को एक दूसरे को इंटरनेशनल फोरम पे, मल्टीलेटरल फोरम पे एक दूसरे को सपोर्ट करना चाहिए। और दोनों कंट्रीज़ ने बोला है कि we would favour a rule based international order की बात की है कि हम रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर के साथ हमेशा खड़े रहेंगे, ठीक है। उसके अलावा बोथ साइड्स ने एग्री किया है कि इन दोनों को अपनी कोऑपरेशन को स्ट्रेंथन करने की रिक्वायरमेंट है, स्पेशली ट्रेड में, कॉमर्स में, एग्रीकल्चर, फार्मास्यूटिकल, ट्रेडिशनल मेडिसिन में, टेक्निकल और डेवलपमेंट सपोर्ट एंड कोऑपरेशन में, स्पेशली सोलर एनर्जी के एरिया में कोऑपरेट करना है और मर्कोसर में। मर्कोसर बेसिकली क्या है कि ये एक कस्टम यूनियन है, ठीक है, कस्टम यूनियन है ये एक साउथ अमेरिकन कंट्रीज का ट्रेड अग्रीमेंट काइंड ऑफ चीज़ है ये, ठीक है। तो ये कोऑपरेशन की बात हुई है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है कि बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स आए हैं नए, ठीक है। Ministry of Environment, Forest and Climate Change ने new battery waste management rules 2022 अभी उनको पब्लिश किया है। न्यू रूल्स जो है वो पुराने वाले एग्जिस्टिंग रूल्स को रिप्लेस कर देंगे। अब न्यू रूल्स के अंडर क्या होगा कि सारी की सारी टाइप ऑफ बैटरीज जो है वो इसमें इंक्लूड की गई हैं रूल्स के अंडर, चाहे वो इलेक्ट्रिक व्हीकल की बैटरी है, चाहे वो पोर्टेबल बैटरीज हैं, ठीक है, चाहे वो ऑटोमेटिव बैटरी हैं या फिर इंडस्ट्रियल बैटरीज हैं। अब इस रूल्स के अंडर क्या होगा कि एक एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी का मैकेनिज्म है। एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब क्या होता है कि कोई भी चीज़ अगर किसी पर्सन ए ने प्रोड्यूस की है, वो उसका प्रोड्यूसर है, तो उस पर्सन की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसी ने उसको फाइनली रिसाइकल, रिफर्बिश या जो भी उसका करना है वो ही पर्सन उसका करेगा, ठीक है। तो ये है extended producer responsibility, where the producer of the battery is responsible for collection, कि प्रोड्यूसर ही कलेक्ट करेगा, रिसाइकल करेगा और रिफर्बिश करेगा वेस्ट बैटरीज को या फिर बैटरीज के वेस्ट को। And यूज़ ऑफ रिकवर्ड मटेरियल, फिर अगर मान लो वो बैटरीज वेस्ट हो गई हैं और उसको डिसमेंटल किया गया है तो उसमें से जो मटेरियल रीडिस्कवर हो रहा है उसको भी नई बैटरीज में कैसे यूटिलाइज करना है, ये भी इसकी प्रोड्यूसर की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ईपीआर रूल्स जो हैं ये मैंडेट करते हैं कि ऑल वेस्ट बैटरी जो है, जितनी भी वेस्ट बैटरीज उसने प्रोड्यूस की है वो सारी की सारी को कलेक्ट करना है और उसकी रिसाइकलमेंट या फिर रिफर्बिशमेंट करनी है। और पहले क्या होता था कि बैटरीज जो है उसको जब आम इंसान, हम लोग जो क्या करते थे उसको वेस्ट कर देते थे, इन द सेंस कि उसको जब फेंक देते थे तो उसको कलेक्ट करके क्या होता था कि उसको लैंडफिल में फिल कर देते थे या तो, या फिर उसको इंसरनेशन कर दिया जाता था। इंसरनेशन की एक उसमें एक बड़े चैम्बर में डाल के उसको वन थाउजेंड डिग्री के आसपास उसको हीटअप कर दिया जाता था, ठीक है, तो जिससे वो डिसमेंटल हो जाती थी, लेकिन उसके प्रोडक्ट्स को कहीं भी यूटिलाइज नहीं किया जाता था दोबारा से, तो ये किया जाता था। अब इस चीज़ को ख़त्म करना है और प्रोड्यूसर उसको कलेक्ट करके दोबारा से रिसाइकल वगैरह करेगा। ईपीआर को ऑब्लिगेशन को मीट करने के लिए प्रोड्यूसर को या तो खुद से उसको कलेक्शन वगैरह करना है, खुद से रिसाइकलिंग रिफर्बिशमेंट करनी है, या फिर उसको किसी और एंटिटी को ड्यूटी देनी होगी, ठीक है, जो इस काम को कर सके। अब ये रूल्स से क्या होगा कि एक नई इंडस्ट्री सेटअप होने का चांस है, नई एंटरप्रेन्योरशिप होएगी, नई कंपनी खुलेगी। इन द सेंस कि सपोज करो कि अमेरिका में किसी ने कोई बैटरी प्रोड्यूस किया है जिसको इंडिया में इम्पोर्ट किया गया है, हालाँकि अब जिस जो इम्पोर्टर है ना उसकी ड्यूटी है कि अब प्रोड्यूसर में सिर्फ प्रोड्यूसर ये वाला नहीं आएगा, इसमें ये इम्पोर्टर भी आता है, ठीक है। तो ये क्या होता है कि ये किसी और पर्सन को ड्यूटी दे सकते हैं, मतलब इन द सेंस कि इनका तो काम प्रोडक्शन का है या फिर इम्पोर्ट का है, तो ये पर्सन तो would not be directly involve into recycling and everything, so this person can delegate this power to some other company, कि कोई और कंपनी इनके बिहाफ पे जो है ये करेगी कि ये सारा कलेक्ट करेगी और उसको रिफर्बिशमेंट रिसाइकलिंग वगैरह करेगी, ठीक है। इसके अलावा जो है पोल्यूटर पेज प्रिंसिपल का भी क्लॉज है इसमें। पोल्यूटर पेज प्रिंसिपल का है कि अगर कोई कंपनी प्रोड्यूसर जो है अगर वो नहीं कर पाता है कलेक्ट रिसाइकल रिफर्बिश, तो उसको एनवायरमेंटल कॉम्पनसेशन देनी पड़ेगी, उसके ऊपर एनवायरमेंटल कॉम्पनसेशन इम्पोज की जाएगी ईपीआर की नॉन फुलफिलमेंट के लिए। एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी के टारगेट को मीट अगर वो नहीं करेगा तो उसको पोल्यूटर पेज प्रिंसिपल के अंडर कॉम्पनसेशन देनी पड़ेगी, ठीक है। और ये कॉम्पनसेशन का जो पैसा होगा उसको यूज़ किया जाएगा देन कलेक्शन, रिफर्बिशमेंट और रिसाइकलिंग के लिए। ये था इसके बारे में, न्यू बैटरी रूल्स के बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम जो है ये एक सी एस ए सिक्स नाम का एक नया जीन फाइंड हुआ है। अब जो आईसीयू में पेशेंट्स होते हैं या फिर जिन पेशेंट्स का इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा हैम्पर हो जाता है, जैसे कि कैंसर पेशेंट्स होते हैं, तो उनको इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स दिए जाते हैं। या फिर इन जनरल अगर बात करें तो कोविड के टाइम पे ही देखा होगा सभी स्टूडेंट्स, सभी लोगों ने कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा black fungus, white fungus, yellow fungus, ऐसी बहुत सारी एक बार डिजीज़ आने लगी थी और ब्लैक फंगस ने तो बहुत ज़्यादा हैवक क्रिएट किया था। सो ब्लैक फंगस, ये जो फंगस होती है ना, एक्चुअल में ये हमारी सराउंडिंग में ऑल द टाइम प्रेजेंट होती ही है। जब भी किसी पर्सन का इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है या फिर उसको इम्यूनोसप्रेसिव, वो इम्यून सिस्टम को वीक करने वाले ड्रग्स लेता है, ठीक है, तो या दवाई लेता है इन द सेंस कि जैसे कैंसर के ट्रीटमेंट के टाइम पे लेनी पड़ती है या फिर ऑटो इम्यून डिसऑर्डर के टाइम पे लेनी पड़ती है। जब वो ऐसी दवाई लेता है या फिर उसका immune system in general weak हो जाता है, जैसे कि आईसीयू की केयर में होते हैं पेशेंट, तब ये जो तब ये जो फंगस होती है ना, ये और ज़्यादा एक्टिव हो जाती है और ये पूरी की पूरी बॉडी में फैलना शुरू कर जाती है। क्योंकि अगर तो इम्यून सिस्टम एक्टिव है तो तो वो उससे फाइट करता रहता है, लेकिन जब इम्यून इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है तब उसके फाइट करने की टेंडेंसी कम हो जाती है, तो फंगस को एक चांस मिल जाता है कि वो उस पर्सन के सिस्टम में जा सके और वहाँ पर पूरे अच्छे से स्प्रेड हो जाए। फिर वो ऑर्गन्स के ऊपर ज़्यादा स्प्रेड होने लग जाती है। जब ये ऑर्गन्स के अंदर फैलने लग जाती है तो उसकी वजह से ऑर्गन का फेलियर हो जाता है और पर्सन की डेथ भी हो सकती है। तो एक नया जीन आइडेंटिफाई किया गया है इन फंगल ट्रीटमेंट को प्रिवेंट करने के लिए। ये फंगल इन्फेक्शन जो है इनको कैंडिडिएसिस बोलते हैं, कैंडिडा ग्रुप करता है क्योंकि कैंडिडा एल्बिकन्स एक बहुत इंपॉर्टेंट, एक बहुत इनफेमस फंगस है जो बहुत हाई रेट ऑफ डेथ करती है, जिसकी बहुत हाई रेट्स ऑफ मॉर्बिडिटी है कि अगर किसी पर्सन को हो जाती है बहुत चांसेस होते हैं कि उस पर्सन की डेथ हो जाएगी। इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड कंडीशंस में ये होती है, जैसे कि अगर किसी को एड्स है, सपोजिटली एड्स में एक्चुअली क्या होता है कि एड्स खुद से कोई बीमारी नहीं करती है, लेकिन एड्स में क्या होता है कि इम्यून सिस्टम इतना वीक हो जाता है कि पर्सन को बहुत ज़्यादा बीमारियाँ लग जाती हैं, ठीक है। पर्स इम्यून सिस्टम इतना वीक हो जाता है कि टीबी या फिर और निमोनिया, ऐसी ऐसी कंडीशन जो है पेशेंट को होने लग जाते हैं। तो उसी टाइम पे फंगस जो है वो भी उस पर्सन को हो सकती है, ठीक है। तो अब ये जो C S A six gene है ये कैंडिडा एल्बिकन्स में से निकाला गया है, ठीक है, इसमें डिस्कवर हुआ है। इस C S A six gene of albicans को टारगेट करके अगर कोई मेडिसिन बनाई जाएगी तो वो मेडिसिन जो है वो इसको ख़त्म कर देगी। मतलब सपोज करो कि इसके जीन के अगेंस्ट, इस जीन का जो प्रोडक्ट होगा उसके अगेंस्ट जो मेडिसिन होगी, ठीक है, वो इस, इस ब्लैक फंगस को ख़त्म करने के लिए यूज़ की जाएगी। मतलब उसको पेशेंट को अगर दिया जाएगा तो उससे ब्लैक फंगस जो है, यो, ये जो भी फंगस हैं इनकी डेथ हो जाएगी, मतलब फंगस खत्म हो जाएगी बॉडी में से और पर्सन, पर्सन का अच्छे से ट्रीटमेंट हो पाएगा। फंगस की स्पीसीज जो है वो म्यूकोसल लाइनिंग में रिजाइड करती हैं। किसी भी पर्सन की गैस्ट्रोइंटेस्टिनल लाइनिंग होती है, in the sense digestive system की जो अंदर वाली सबसे लेयर होती है, म्यूकोसल लाइनिंग होती है, और या urinogenital tract in the sense कि यूरिनरी सिस्टम वाली जो लाइनिंग होती है अंदर वाली, सबसे अंदर वाली लेयर होती है म्यूकोसा, तो उसमें ये जो है रिजाइड करती है। जब भी पर्सन का इम्यून सिस्टम डाउन होता है तो ये फैलना वहाँ से स्टार्ट कर देती है। तो ये था C S A six gene के बारे में जो कि कैंडिडा एल्बिकन्स में से मिला है और इससे एक पोटेंशियल अच्छी दवाई बना सक-, बनाई जा सकती है फंगस को टारगेट करने के लिए। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम जो है वो होमी भाभा कैंसर हॉस्पिटल के बारे में है। पंजाब, चंडीगढ़ या फिर पंजाब के आउटसाइड जो नेबरिंग स्टेट्स हैं, ठीक है, जैसे कि हिमाचल प्रदेश है, हरियाणा है, तो इन सबको एक world class cancer facility provide करने के लिए एक नया हॉस्पिटल बनाया गया है मोहाली डिस्ट्रिक्ट के मुल्लापुर एरिया में। मोहाली डिस्ट्रिक्ट का, पंजाब की एक डिस्ट्रिक्ट है मोहाली, वहाँ पे एक मुल्लापुर नाम का एक, एक टाउन है, मुल्लापुर नाम की एक नई सिटी डेवलप की गई, न-, नया एरिया डेवलप किया गया है। तो वहाँ पे एक Homi Bhabha cancer hospital research centre ये बनाया गया है। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अभी इसको इनॉग्रेट किया है।
तो ये जो है ये 660 करोड़ रुपीस की लागत से बना है। टाटा मेमोरियल ट्रस्ट ने इसमें हेल्प किया है। उसके अलावा department of atomic energy government of India जो है उसका भी एडेड इंस्टीट्यूशन है ये एक, ठीक है। इसमें 300 बेड की कैपेसिटी है और इसमें सारी की सारी मॉडर्न डे फैसिलिटीज़ हैं, जैसे कि, अ, हर तरीके की कैंसर्स को ट्रीट करने के लिए, जैसे कि यहाँ पे जो है सर्जरी अवेलेबल है, रेडियोथेरेपी अवेलेबल है, मेडिकल ऑन्कोलॉजी में कीमोथेरेपी अवेलेबल है, इम्यूनोथेरेपी अवेलेबल है, बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन जो है वो भी अवेलेबल है। तो ये सारी टेक्निक्स जो हैं अलग-अलग टाइप के कैंसर्स को डील करने के लिए, उनको ख़त्म करने के लिए यूज़ की जाती हैं। जैसे कि बोन मैरो क्या होता है कि एक ऐसा ऑर्गन होता है बॉडी का जिसमें रेड ब्लड सेल्स या फिर जो ब्लड सेल्स हैं उनकी प्रोडक्शन होती है। तो जब किसी को ल्यूकीमिया होता है, ल्यूकीमिया का मतलब ब्लड कैंसर होता है, तो उसका ब्लड को रिप्लेस करना फिजिबल हमें हर बार के लिए नहीं होता। तो उसमें क्या किया जाता है कि बोन मैरो को ट्रांसप्लांट किया जाता है। बोन मैरो को इन द सेंस कि जो ब्लड को बना रहा है उसी ऑर्गन को ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है, तो जिससे एक बहुत अच्छा रोल, मतलब एक, एक अच्छा होप मिल जाता है कि चांसेस हैं कि ल्यूकीमिया से पर्सन रिकवर कर जाए। तो ये इसके बारे में है। नेक्स्ट यही बात है कि अब होमी जहांगीर बाबा जो हैं ये एक बहुत फेमस इंडिया के न्यूक्लियर फिजिसिस्ट हैं, होमी जहांगीर बाबा। इनका बर्थ 1909 में हुआ था। सो हॉस्पिटल तो कुछ दिन पहले से बन के तैयार था, लेकिन उसकी स्पेशली उनको उसको इनॉग्रेट किया गया इनके बर्थ वाले डे पे। क्या और आई क्या है ये होमी जहांगीर जो बाबा हैं, इन्होंने एक cosmic ray research unit setup किया था आईआईएससी बैंगलोर में। IISc in the sense कि Indian Institute of Science Bangalore में जो है उसको में कॉस्मिक रे यूनिट बनाया था। उसके अलावा इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था Tata Institute of Fundamental Research Mumbai में एस्टैब्लिश करने के लिए, टिफर मुंबई को एस्टैब्लिश करने के लिए इनका इंपॉर्टेंट रोल था। इन्होंने ही प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू को कन्विंस किया था कि इंडिया का एक अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम होना चाहिए फ्यूचर नीड्स को फ्यूचर नीड्स को फुलफिल करने के लिए। उसके अलावा इन्होंने न्यूक्लियर वेपन के ऊपर जो रिसर्च है वो 1944 में ही स्टार्ट कर दी थी। इन्होंने Tata Institute of Fundamental Research 1945 में जब स्टार्ट किया था, और उसके साथ साथ इन्होंने एटॉमिक एनर्जी कमीशन भी जो है इंडिया की बनाई थी 1948 में, और ये फर्स्ट चेयरमैन थे इस, इस एटॉमिक एनर्जी कमीशन के। इसके अलावा बाबा ने इंडिया को इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का जो 1955 वाली मीटिंग हुई थी वहाँ पे भी इंडिया को रिप्रेजेंट किया था, और United Nation Conference of Peaceful Use of Atomic Energy, ये भी एक कॉन्फ्रेंस हुई थी यूनाइटेड नेशन के एजिस के अंदर, एक peaceful use of atomic energy के लिए एक कॉन्फ्रेंस हुई थी जनीवा में, तो उसमें भी बाबा जो हैं वो उस कॉन्फ्रेंस के प्रेसिडेंट रहे थे। इनको 1954 में पद्म भूषण अवार्ड दिया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। ये था होमी जहांगीर बाबा के बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है ट्रांसजेंडर्स के बारे में। सो ट्रांसजेंडर जो है अभी उनको, ट्रांसजेंडर जो है उनको आयुष्मान भारत के अंडर फ़ायदा दिया जाएगा। आयुष्मान भारत कुछ पिछला कुछ टाइम पहले इंडिया में एक स्कीम आई थी जिसमें 5 लाख रुपीस का इंश्योरेंस पर फैमिली को दिया जाता है कि अगर किसी पर्सन को कोई डिजीज़ या कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो 5 लाख रुपीज़ का ट्रीटमेंट उसका करवाया जाएगा।
चाहे पर्सन किसी भी स्टेट में है तो उसको मतलब इंडिया में किसी भी हॉस्पिटल में वो ट्रीटमेंट जो है अवेल कर सकता है। अब डायरेक्ट पैसा नहीं दिया जाता था, उसको एक आयुष्मान कार्ड बनता था, वो कार्ड के थ्रू ट्रीटमेंट होता था, देन हॉस्पिटल को डायरेक्टली कॉम्पनसेट किया जाता था। अब ministry of social justice empowerment ने एक एमओयू साइन किया है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के साथ कि कॉम्प्रिहेंसिव मेडिकल पैकेज प्रोवाइड किया जाए ट्रांसजेंडर पीपल को आयुष्मान भारत स्कीम के अंडर। तो इस कार्ड को बोला जाएगा आयुष्मान भारत टीजी प्लस। तो इसमें क्या है कि इसको स्माइल स्कीम जो है मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस की इसके साथ इंटीग्रेट कर रहे हैं, इन अ सेंस कि जो भी ट्रांसजेंडर पीपल हैं जो अपनी कॉस्मेटिक सर्जरी करवाना चाहते हैं उनको कॉस्मेटिक सर्जरी करवाने के लिए इंडियन गवर्नमेंट जो है एक स्कीम के अंडर फ्री ट्रीटमेंट प्रोवाइड करेगी आयुष्मान भारत स्कीम के साथ मिलकर। और इंडिया जो है पहली ऐसी कंट्री है जो free cosmetic surgery transgender people को प्रोवाइड कर रही है, ठीक है। तो ये ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के बारे में है और कॉस्मेटिक सर्जरी प्रोवाइड की जाएगी इनको free of cost Ayushman Bharat scheme के अंडर। और ये जो है transgender person from any state और any part of India would be able to take advantage from this card. किसी भी स्टेट का पर्सन, किसी भी हिस्से का इंडिया का पर्सन जो है, इंडिया का ट्रांसजेंडर पर्सन जो है वो इस, इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकता है। अब स्माइल स्कीम जो है पहले भी डिस्कस की गई है, ये ministry of social justice empowerment के अंडर है ट्रांसजेंडर पीपल की वेलबींग के लिए। और जो आयुष्मान भारत स्कीम है ये ministry of health and family welfare के अंडर आती है, ये you people know. So this was about current today's current affair analysis. I hope you people liked it. Please share it with your friends, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये करंट अफेयर की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो इस पीडीएफ को टेलीग्राम एक चैनल है उसके अंदर डाला जाता है, उस telegram channel का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, उस चैनल को प्लीज़ ज्वाइन कीजिए। और इसके अलावा करंट अफेयर के बहुत सारे क्वेश्चंस, ठीक है, स्टैटिक पोर्शन के बहुत सारे क्वेश्चन और करंट अफेयर एनालिसिस जो हम करते हैं इसके विद रिस्पेक्ट टू फ्रेम किए क्वेश्चंस जो हैं वो उस telegram channel में है। So please join that channel as well. So I hope you enjoyed. Thank you so much.